जटपट दुकान, स्टोर बनाने से आपके स्टोर को हर घर तक ले जाने ता बिग ब्लिस, बिग ब्लिस, हर कारोबारी की खुशियों की चाबी, खुशियों की अपनी दुकान इसके साथ करनर जी बात करें, यहां से अगर अब कच्चे तेल की, कुरूड ओल की, तो कुरूड ओल में भी हमने आज $139 पर ट्रेडिंग होते वे देखी है, कच्चे तेल में आज भी बड़त का दौर जारी है और खबरे भी हैं कि अमेरिका ने रूसी कच्चे तेल, गैस और एनरजी इंपोर्ट्स बंद कर दी है, उन पर बैन लगा दिया है और जो UK है वो भी अब इसी प्रक्रिय में है, आपको क्या लगता है, क्या ऐसा करने से कच्चे तेल की जो मार्किट है अभी और जाद उचलने वाली है देखिए, अमरीका ने रूस से कच्चे तेल के आयात पर प्रतिमन्द का एलान कर दिया है इसका प्रभाव भारत सहीद पूरे विश्वर पढ़ने की संभावना है और येरोपिय देश में तो इस पतिमन्द का पालन करते हैं, तो पूरे येरोप ने उज्जा का संकट पैदा हो जाएगा वतलब है कि येरोपे संग अपनी जरूर्ट का 40% गैज और 30% कोईला और एक तियाई यानि वन थाट तेल डूस से आयात करता है दुनिया के कुल तेल सप्लाई का 8 से 10% रूस से ही आता है और रूस हर रोज 70 लाग बैरल कच्छा तेल का मिल्याद करता है इसे अधिक तर इसका येरोप के हिस्से में जाता है और ये प्रतिमन अभी लग जाता है तो सप्लाई बादित होती है तो उसे पूरा येरोप संकट में आ जाएगा और इसका प्रभाव पूरे वोल्ड में पढ़ने की संभावना बनेगी और गौतलव है कि रूस सबसे ज़्यादा प्रतिमन देश हैं वो है स्विजर लेंड पांसो आजटा येरोप संग टैनाडा अस्टेलिया अमेरिका बिखेन और जापान इस सारे जो देश हैं ये अभी प्रतिमन करते हैं तो ये सारी ये समस्या आ सकती है और कैस की आपूर सब्सक्राइब करते हैं तो ये बड़े संकट में आ जाएगा और वहां पर इंडिस्ट्रिल उत्पादन हो या फिर गरेलू बिजली इस सब्सक्राइब कि हमने आपको युद्ध शुरू होने से पहले ही आपको आगार किया था है कि माज के मैने के अंदर उड़्या संकट की पूरी-पूरी संभावनाइब बन सकती हैं और वो देखिए अब ऐसा माहूल बन रहा है और इसके में बड़ी परिशानी अदी आ रही है अग्वातनाब है कि अदी आपके देखा हो कि कुछ समय पहले भी कुछ महीनों पहले एक बार उर्जा संकट हुआ था और उर्ज में जो गैस लाइन के जो आपूर्थी के भी में कोई डिस्टर्वन सी तूट गई थी उससे पूरा योरोप बड़ा परिशान हो गया था बड़ी दिक्कत है आई थी तो लड़ाई जी बढ़ती है और इसकी संभावनाब अब देरे-देरे मैं यह आपसे एक और चर्शा क का जो प्रपोजन है कि नीटों में नहीं शामिल होना वो उसको माने के लावा कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है लड़ी पी युक्रे रूस के ओपर अमेरिका आइसोलेशन का टैक्रिस अपना रहा है यानि उसको अलग तला कर रहा है जिस समुराई से उस पर आर्टिक प बोनों में भी बहुत बड़ा परक पड़ेगा क्योंकि कि रश्या उसका सबसे बड़ा सप्लायर है और यदि वहां से परिशानी आती है तो इसमें उस जड़ों को की बरबादी तो बिलकुल तह है इसमें कोई भी दोरा है कोई शक नहीं है क्योंकि अल्टरनेट आरेंजम भी अपनी पूरी कोशिश करेगा तो इसको देखते वे मुझे लगता है कि अब दीरे दीरे युद के बादल चटने लगेंगे और युकरेन नीटों में नहीं शामिल होने का अपना निर्णा है वो ले लेगा और इससे रश्या के पास जुद बंद करने का लगा कोई रा अब देट में गोशना करना चाहता हूं वह बीस मार्च के बाद इस सिचेशन काफी हद तक काबू आने की पूरी-पूरी संभावना बन रही है यह गोशना मैं कर रहा हूं यह आपसे नो मार्च सन 2022 बुदवार समय लगबक 11 बिसकर 50 मिनिट यह मैं आपको बता रहा हूं क कि बीस मार्च के बाद में इस सिचेशन काफी हग तक काबू आने की पूरी-पूरी संभावना बनती है जी है अकले अचनल जी आपने ऐसा बोले कि बीस मार्च के बाद situation थोड़ी control हो सकती है तो जानना चाहूंगा कि 20 मार्च के बाद ऐसा क्या होगा या इस दोरान के असपास ऐसा क्या होगा जिससे situation थोड़ी control हो सकती है देखे अगले दर्जिन है इस दर्जिन के अंदर युक्रेन अपना फैसला ले लेगा कि उसको नीटों में शामिल होना है या नहीं होना है नमबर टू जो रशिया की जो दूसरी शर्ते हैं कि इस्टन युक्रेन के अपर में जो राज हैं उनको मानिता देना नीटों में शामिल नहीं होना ये दो महतपूर्ण शर्ते हैं यह जो मैतुपूल शर्तों के उपर युक्रीन काम करेगा और इसे रश्या के पास कोई रास्ता नहीं रहेगा कि अपना बिजे बंद करें और दिरेदे जो आर्टिक पतीमन हैं वो आर्टिक पतीमन अमेरिका ने रश्या के उपर लगाए उसका भी असर रश्या की एकॉनोम इसके बड़ी परिशानिया हो रही है जो इसको इंपोर्ट हो या एक्सपोर्ट हो सबको बड़ा परिशानी है लेकिन ये युदे के आहलात में ऐसी स्थितियां उत्पन होती है और वो कोई भी जो देश इन परिशितियों को देखते वे ही युद का एलान करता है और वो इन चीजों के लिए मांसिक राजयतिक आर्थिक रूप से तैयार होता है और उसके लिए वो अल्टानेट अरेंजमेंट जरूर करता है और पुतीन का जो नजरिया है क्योंकि रश्या के यदि आप वो लेकिस्टिति देखें तो उसके लगबक तेरा देश उसे नीटों से उसमें शामिल हो चुके हैं और यह युक्रेन भी शामिल हो जाता है तो इससे रश्या की सीमाओं पर नीटों का प्रवाव का लगबक तापित हो जाता है और वो उसके लिए उसकी रख्षा के लिए पुतीन का कहना है कि यह रश्या के लिए राज्योंतिक बहुलिक और सा करनाख साधित हो सकता है तो वो अपनी रक्षा के लिए एक अदम उठा रहा है ऐसा पुटिंग का कहना है और अधी हम बोगोले के सिती भी देखें तो है यह सामदे नजर भी आ रहा है अब युक्रेन जो की वीट का पांचवा बड़ा निर्यातक देश है रशिया यानि गे अधार बात कर रहा हूं इसका पूरा असर पूरे वर्ल्ड पर पढ़ता है और उसका अब नतीजा देखने को मिल जाएगा आप पांच राजियों के अंदर एलेक्शन की सामाप्ती हो गई है आने वाले दो तीन दिन के अदर जब पैट्रोल के पांच से दस रुपर हैंगे तो उस वक्त देखेगा कि भारत के अंदर भी बड़ी परिशानी होंगी जदे भी भारत डारेक्टी इन्वाल नहीं है लेकिन अर्थ विवस्ता जो है वो पुरी तरह से चर्मरा सकती है चाहे वह भारत की हो चाहे रश्या की हो चाहे यरोग की हो चाहे अमेरिका की जब महतवपून देशों के बीच के अंदर आपस में तना तनी होती है तो इसका अधर हर आमोखास पर पढ़ता है चाहे वह पाची जार किलोमेटर दूर बैठाओ या तीसी जार किलोमेटर दूर बैठाओ तो यह बहुत महतवपून होगा और यह चीजे लंड़ा समय तक इससे पहले यह समापती हो जाए तो मैं फाइनिशल एस्ट्रोजी के मार्जम के मैं कह सकता हूं कि बीस मार्ट के बाद देरे देरे सिच्वेशन काभू आजाएगी और उसके बाद अपरेल पंदरा चौदा के बाद में इससी काफी हद तक नॉर्मलाइज होने की संभाव है लिएक लेक जी तो काफी बड़ी एति हासिक भविश्यवानी की है करनल अजय जी ने करनल अजय जी के मुताबिक सिच्वेशन जो अभी समय रुश्य और यूकरेन के बीच चल रही है वो बीस मार्ट के आसपास थोड़ी कूल डाउन होती नजर आ सकती है थोड़ी ठीक होती नजर आ सकती है और अप्रेल के मद्धे तक जो सिच्वेशन है उसमें थोड़ा और सुधार भी हो सकता है आपके प्रोड़क्ट बेचने से आपकी सेल बढ़ाने तक बिग ब्लिस बिग ब्लिस हर कारोबारी की खुशियों की चाबी खुशियों की अपनी दुकान